दोस्तों, मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ मेरी शादी के वीडियोस। तो ये रहा मैं उर्फ दूल्हा इब्राहिम और ये रही मेरी पत्नी उर्फ दुल्हन इब्राहिम। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दूल्हा दुल्हन जब जयमाल के लिए स्टेज पर पहुंचते हैं तो लोग दूल्हा दुल्हन के साथ फोटो खिंचाने के लिए आते हैं। बहुत लोग आते हैं। हम लोग की शादी में तो इतने लोग आए कि बीच-बीच में मुझे लगा कि जैसे हम दोनों ताजमहल हैं और लोग आगरा घूमने आए हैं और ताजमहल के साथ फोटो खिंचा रहे हैं। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं, मतलब कि उस दिन से शुरू करते हैं जिस दिन से घर में मेरी शादी की तैयारियां शुरू हुई थी। घर में मेहमानों का ठूसना शुरू हुआ था। <laughs> कहने का मतलब था कि मेहमानों का आना शुरू हुआ था और मुझे ये महसूस होना शुरू हुआ था कि मैं बहुत इंपॉर्टेंट आदमी हूँ। कुछ दिन के लिए ही सही, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट आदमी हूँ। तो वो लड़का आपको जो छत पर टहलता हुआ दिख रहा है ना, मोबाइल फ़ोन में बात कर रहा है, वो मैं ही हूँ। क्या है कि आजकल शादियों के पहले, मतलब चाहे वो लव marriage हो चाहे वो अरेंज marriage हो, आशिकी का ऐसा भूत चढ़ता है कि ना दिन दिखती है ना रात, बस मोबाइल की चार्जिंग दिखती है और चलती रहती है बात। तो ये वो दिन था जिस दिन मेरी तिलक चढ़नी थी। अगर कुछ लोग को तिलक के बारे में ना पता हो तो मैं बता दूं, तिलक वो कार्यक्रम होता है जिसमें लड़की पक्ष के लोग लड़के पक्ष के यहाँ पे आते हैं, फिर विधि विधान के द्वारा तिलक का कार्यक्रम संपन्न होता है। तो ये समय था दोपहर का और तिलक वाले आने थे शाम को, तो बाकी जो मेहमान आए थे हमारे कार्ड पढ़ पढ़ के उनके लिए खाने की पूरी व्यवस्थाएं की गई थी। मतलब कि अचार था, नींबू था, ककड़ी थी, मतलब कि चखने के पूरे आइटम थे। बस पीने के लिए पानी और खाने के लिए पूड़ी के साथ पनीर था। अब आप देख सकते हैं कि दीवार में स्वागतम लिखा हुआ है। तो क्या होता है कि शादी के समय शादी वाले घर में कोई तैयार हो ना हो, घर की दीवारें तैयार कर दी जाती हैं। कहीं स्वागतम लिख देते हैं, कहीं तिलकोत्सव लिख देते हैं, कहीं दूल्हा दुल्हन के नाम लिख देते हैं, vikram संग नेहा। और अगर ऐसा हुआ कि जिस घर में शादी हो रही है उस घर में अब शादी होने के लिए आठ नौ साल तक कोई नहीं है, तो यही नाम अगले आठ नौ साल तक लिखे रहेंगे जब तक कि नए नाम उपलब्ध नहीं होते। तो अब हो चुका था शाम का समय और लड़की पक्ष की तरफ से तिलक वाले भी आ चुके थे। अब ये जो आपको बैठे हुए दिख रहे हैं बड़ी बड़ी मूछों वाले, ये हैं मेरे दादाजी। तो लड़की पक्ष के लोगों के साथ बहुत सारे लोग आए, साथ में आए ये पंडित जी जिनके पीछे कूलर बैठा है, मतलब कि जो कूलर के सामने बैठे हैं। <laughs> तो लड़के पक्ष के लोगों के आते ही उनके भी खाने पीने की व्यवस्था शुरू की गई। अगर वो पीछे जगवाला नहीं खड़ा होता ना तो मैं ये कंफर्म नहीं कर पाता कि ये बनियान वाले भैया क्या पी रहे हैं। तो जैसे ही तिलक वाले आए वैसे मुझे भी नीचे से ऊपर संदेशा भेजा गया, मतलब कि मैं ऊपर वाले कमरे में था घर के, संदेशा भेजा गया कि दूल्हे राजा जल्दी आजा तिलक चढ़ना है। तो मैं कमरे से बाहर निकला, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जितना मेरे आगे पीछे मेरे रिश्तेदार नहीं थे ना, उतना दो कैमरे वाले थे। हर दो कदम पे रोक देते थे, भैया थोड़ा सा। अब ये जो मेरे बगल में खड़ी हैं वो मेरे मामा की लड़की हैं। मेरे एक मामा थे जो नहीं रहे, एक ही मामा थे। जब हम लोग छोटे से थे पाँच छः साल के, तब उनको सांप ने काट दिया और वो ख़त्म हो गए, नहीं रहे। वो मैंने बात आपको एक ज़रूरी कारण से बताई है, वो कारण आगे। खैर, जब मैं ऊपर वाले कमरे से घर की सीढ़ियों से नीचे उतरने लगा तो मुझे बड़ा अकेला अकेला महसूस हो रहा था। अब पता नहीं क्यों। अब जब मैं बारात लेके अपनी वाइफ के यहाँ पे गया और मैंने देखा वाइफ को आते हुए, बहुत सारे लोगों के साथ। मुझे ऐसा लगा कि बारात मैं लेके आया हूँ या वाइफ लेके आ रही हैं। खैर, अब हम पीछे चलते हैं वापस तिलक के दिन। अब ये जो मेरे पीछे खड़ी हैं और चावल फेंक रही हैं, ये मेरी मम्मी है। और ये जो मेरे आगे पीछे, आगे अगल बगल में खड़ी हैं, ये दोनों ही मेरे मामा की लड़कियाँ हैं, सगी बहन है, मतलब कि ये भी और ये बगल वाली भी जो नीली साड़ी पहनी हुई है। तो फाइनली मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन यानी कि दूल्हा, यानी कि मैं घर के बाहर निकला। अगर थोड़ी देर और मैं घर के बाहर नहीं निकलता ना, तो घर के अंदर इस तरह की आवाज़ें जाती, ओए बाहर निकल रहा है या नहीं, ये हम ही घर के अंदर आए। तो जैसे ही मैं तिलक वाली जगह पर पहुंचा, बैठा और मैंने अपने सामने देखा तो देखते ही हैरान रह गया और मन में मैंने सोचा कि ये सामने कौन फकीर बैठा है। मतलब बाद में जब मैंने शकल की तरफ देखा तो ध्यान आया कि ये तो मेरा साला है, साला है। अरे नीचे से लेके ऊपर तक सब हरा पहना हुआ था, क्या ही बताऊं। खैर एक बात बताऊं, मैं कैसा लग रहा हूँ? <laughs> वैसे मेरे नज़र में तो मैं ठीक ही लग रहा था। वैसे तिलक का कार्यक्रम आगे बढ़ा, संपन्न हुआ और तिलक चढ़ने के बाद एक रस्म होती है जिसमें साला जीजा को पान खिलाता है। तो जब मेरा साला मुझे पान खिला रहा था तो मुझे तो हंसी आ रही थी, ये सोच के हंसी आ रही थी कि एक तो इसने नीचे से लेके ऊपर तक सब हरा पहना हुआ है, ऊपर से हरा पान खिला रहा है, मुझे तो ऐसा लग रहा कि जैसे पान के हाथों में पान खा रहा हूँ। <laughs> तो पान वान खाने के बाद तिलकोत्सव का कार्यक्रम संपन्न हुआ और इस दिन के बाद आया वो दिन जिस दिन के बाद जाने वाले थे मेरे दिन, यानी कि बारात जाने का दिन आया। और सब लोग यहाँ पर खड़े होके मुझे तैयार कर रहे हैं। ये जो लेफ्ट में खड़ी हैं, हंस रही हैं, ये मेरी बुआ हैं और जो बीच में उनके बगल में खड़ी हैं वो भी मेरी बुआ ही हैं। अब यहाँ पर मेरे पीछे जो नीले साड़ी में बैठी हैं वो मेरी मम्मी है और वो वहाँ पर रो रही हैं। मुझे पहले पता नहीं था कि रो रही हैं, ये भी नहीं पता था कि शुरू में क्यों रो रही हैं। अब क्या है कि यहाँ पर क्या होता है, मम्मी और मामा के बीच में एक रस्म होती है जिसको हमारे यहाँ पर बोलते हैं कन्हर, ठीक है। तो मम्मी को बाद में मुझे पता चला कि वहाँ पर मामा की याद आई कि उनका कोई भाई नहीं है, मामा नहीं है मेरे, ताकि वो इस रस्म को निभा पाते। तो वहाँ पर जो रस्म को निभा रहे हैं वो मेरे बड़े नाना के लड़के हैं, इनको मैं बचपन से बहुत मानता हूँ। तो इन्होंने ही वो रस्म निभाई, इसलिए मैंने आपको पहले बताया था कि मेरे मामा नहीं, ताकि कुछ कारण मैं आपको बता सकूँ चीज़ों के। खैर, अब इस रस्म के बाद मुझे आगे के युद्ध के लिए तैयार किया जाने लगा। अब उसके लिए सबसे पहले मेरे हाथ में हल्दी से सना हुआ धागा बांधने लगे। उस धागे में एक लोहे की पट्टी भी थी। वैसे इस धागे को इसलिए बांधा जाता है ताकि कोई दुर्घटना, कोई अपशगुन ना हो शादी के दौरान। वैसे मेरे लिए पर्सनली इस धागे ने बहुत सारे अपशगुन किए। उसमें सबसे पहला अपशगुन ये था कि मेरी नई नई सफ़ेद सफ़ेद शर्ट में पीला पीला दाग बना दिया, आप देख सकते हैं।
खैर, मुझे आगे और तैयार करने लगे। इतना तैयार मैं ज़िंदगी में कभी नहीं हुआ था और वैसे भी ज़िंदगी में अब कभी नहीं होऊंगा। खैर, आगे चलते हैं। तो ये जो दो लोग आपको दिख रहे हैं मुझे तैयार कर रहे हैं, उनमें से एक मेरे जीजा हैं और एक मेरे फूफा हैं। जो जीजा हैं वो मेरे मामा की लड़की के पति हैं और जो मेरे फूफा हैं वो मेरे पापा के चाचा की लड़की के घर के हैं। अब आप समझ गए होंगे अब आगे क्या समझाऊँ। खैर, जब मुझे इन दोनों ने पूरा तैयार किया और मैंने अपने आप को देखा तो मुझे ऐसा लगा कि ज़्यादा दूल्हा बनाया है या इच्छाधारी नाग बना दिया है। इतनी सारी चमकीली चीज़ें लगा दी। मेरे माथे में जो तिलक देख रहे हैं वो भी चमक रहा है, जो गले में पहना हुआ है वो भी चमक रहा है, जो सर में मुकुट है वो भी चमक रहा है, सब चमक रहा है। इच्छाधारी नाग की मणि पहना दी है, मुकुट नहीं है वो। वैसे आप लोग मेरी शादी में मेरे घर के बाहर हुआ डांस देखना चाहेंगे? कहीं हंसते हंसते आप लोग का पेट ना फट जाए। कोई बात नहीं, देख लीजिए। तो मेहमानों के डांस के बाद अब इंतजार था कि दूल्हा घर के बाहर निकले। वो इसलिए क्योंकि चांद तारे निकल आए थे और बारात का टाइम पे पहुंचना जरूरी था। इसलिए जब मैं बाहर निकला तैयार व्यार होके, तो फोटोग्राफर ने फोटो खींची और मैंने अपने गांव के मंदिर से शंकर जी का आशीर्वाद लिया और पहुंच गया वहां जहां मुझे पहुंचना था बारात लेके। देखिए साले ने क्या बढ़िया इंतजाम किया है मसाल के द्वारा रोशनी का। और ये रही गाड़ी जो मकड़ी के जाले की तरह सजी हुई है और वो देखिए मकड़ा बैठा हुआ है, यानी कि <laughs> मैं बैठा हुआ हूँ। और ये रहे मेरे पापा जो सबसे लेफ्ट में है, बहुत देर बाद पहली बार दिखाई दिए हैं, और उनके बगल में है उनके दोस्त। और ये रहे मेरे स्कूल के दोस्त, मतलब कि ये लोग स्कूल में पढ़ते हैं लेकिन मेरे दोस्त हैं, तो हुए ना मेरे स्कूल के दोस्त। तो बारात के पहुंचने के बाद बारातियों का स्वागत तिलक लगाकर किया गया। और ये देखिए गाड़ी से नीचे उतर रहे हैं दुनिया के महान जादूगर। अब क्या बताऊं, वो टोपी पहनने के बाद दूल्हा कम और महान जादूगर ज्यादा लग रहा हूं मैं। तो बारात और दूल्हे के स्वागत के लिए बहुत सारे मेहमान खड़े थे। उन सभी मेहमानों में एक मेरी नानी भी थी, वो देखिए वो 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 है। और ये है मेरे ससुर जी, यानी कि नेहा के पापा। ये मुझे अंदर तक लेके आए और उसके बाद जो भी विधि विधान ससुर जी के साथ होते हैं वो हुए। और उसके बाद प्रकट हुआ मेरा स्वयं का साला। आज उसको देखकर खुशी हुई, इसलिए खुशी हुई क्योंकि उस दिन तो ये पेड़ों के पत्ते जैसे पूरा हरा हरा रंग पहन के आया था, आज थोड़ा डिफरेंट और सही लग रहा था। और वो खुशी इसलिए भी हुई क्योंकि आज यहाँ भी पान खिलाया जाता एक दूसरे को, तो आज पान का रंग हरा था और उसके कपड़े का रंग काला था, तो थोड़ा सा ठीक लग रहा था वो। दूसरी तरफ मेरे पापा और बाकी बाराती जो भी आए थे वो खाना खाने में बिजी हो गए, और इधर मेरी नानी और नानी के अलावा और भी लोग दुल्हन के आने का इंतजार कर रहे थे। और इधर दुल्हन कमरे में फोटो खिंचवा रही थी, मतलब कैमरामैन उनको पोज बता रहा है और वो पोज दे रही है, फोटो खिंचवा रही। मुझे कुछ पोज तो समझ में आए लेकिन कुछ समझ में नहीं आए। जैसे ये, जैसे इसमें कह रही हूँ कि शादी के बाद मैं अपने पति को फूंक के उड़ा दूंगी। <laughs> उसके बाद ये पोज देखिए, इस पोज में जैसे कह रही हूँ कि अगर शादी के बाद मेरा पति हंसा नहीं ना तो उसको बोलूंगी ये ऐसे हंसा जाता है, हंस।
अच्छा एक बात बताइए, आपसे पूछता हूँ, ये जो मेरी वाइफ के बगल में खड़ी है वो आपको कौन लगती है? लग रहा होगा ना कि मेरी साली है, मुझे भी यही लगा था। चला रिश्ते में मेरी मौसी लगती है, मौसी, साला फूटी मेरी किस्मत। लेकिन भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। ये जो मेरी वाइफ के अगल बगल में खड़ी है ना, ये दोनों मेरी सालियां हैं। तो मैं स्टेज में बैठा अपनी वाइफ के आने का इंतजार कर रहा था, बहुत देर हो चुकी थी। तभी वाइफ अपनी सेना के साथ आती हुई दिखाई दी। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई सेनापति आ रहा है। होशियार, सेनापति नेहा आ रही है। तो सेनापति नेहा के आने के बाद कैमरामैन ने मुझसे कहा कि भैया अपना हाथ बढ़ा के उनको ऊपर खींच लीजिए। मैंने कहा कि भाई देखो ऐसा है, एक तो उनका लहंगा भारी है, ऊपर से वो भी लहंगे के बराबर ही है, कहीं ऐसा ना हो कि मैं भी उनके साथ नीचे पहुंच जाऊं, फिर हम दोनों को ऊपर कौन खींचेगा। <laughs> लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, ना वाइफ गिरी ना उन्होंने मुझे गिराया और हम दोनों सकुशल स्टेज में पहुंच गए। अब समय था वरमाला का, तो वाइफ ने मेरी तरफ अपना हाथ बढ़ाया, मैंने उनकी तरफ अपनी गर्दन झुकाई और इसी के साथ वरमाला मेरे गले में आ गई और वाइफ मेरे गले में पड़ गई। मतलब, मतलब कि वाइफ मेरी ज़िंदगी में आ गई। इसके बाद मैंने अपनी वरमाला वाइफ के गले में डाली और मैं उनके गले में पड़ गया, मतलब कि उनकी ज़िंदगी में शामिल हो गया। तो इसी के साथ वरमाला का कार्यक्रम संपन्न हुआ और इसके बाद हम लोग को बनाया गया ताजमहल और लोग ताजमहल के साथ आके फ़ोटो खिंचाने लगे। आहा हा हा। खैर हमारे ताजमहल बनने के बाद बहुत सारी रस्में हुई, लेकिन वो सभी रस्में नहीं दिखा सकता मैं क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसलिए डायरेक्टली मैं आपको लेके आता हूँ उस सीन पे जहाँ पर वाइफ रो रही है। आप लोग समझ गए होंगे कि ये विदाई का सीन है। यहाँ पर मैंने भी अपने आंसू बड़ी मुश्किल से रोके, क्योंकि जब बागबान देख के रो सकता हूँ मैं, पिक्चर देख के रो सकता हूँ मैं, तो यहाँ भी मेरे आंसू निकल ही सकते थे, लेकिन बड़ी मुश्किल से मैंने कंट्रोल किया, नहीं तो लोग बड़ा मजाक उड़ाते मेरा। खैर वाइफ तो जानती थी कि ये विदाई है मेरी, यहाँ पर रो लेती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद तो किसको रोना है ये वो भी जानती थी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मेरा ये vlog देखकर आप लोग को मज़ा आया होगा। तो मैंने YouTube में एक नया चैनल खोला है vikram neha vlogs के नाम से, उसमें हर दो दिन में एक vlog डालूंगा मैं, कॉमेडी vlog डालूंगा। तो जाइए उसको सब्सक्राइब कीजिए, देखिए और मुस्कुराइए। बहुत बहुत धन्यवाद।